Hello friends, welcome to LifeExperienceEDUCATION। आज हम फिर से आपके साथ जुड़ चुके हैं हिस्ट्री का लेक्चर नंबर टू यानी कि क्लास नंबर सेकंड इतिहास के बारे में आज फिर से हम जानेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देख लें ये किसके लिए हम फोकस कर रहे हैं। तो ये जो हिस्ट्री है सभी एग्जाम्स में पूछी जाती है, यानी कि ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए। तो स्टार्ट करते हैं क्लास नंबर सेकंड के लिए। तो सबसे पहले हम बात करें, कल जो हमने बात की थी उसके बारे में थोड़ा सा हम रिवाइज़ कर लेते हैं कि हिस्ट्री को हमने डिवाइड किया था तीन पार्ट में। सबसे पहले हमने बोला था, आप मेरे साथ बोलते जाएंगे कि हिस्ट्री के हमने जनक के बारे में बात की थी। फादर ऑफ हिस्ट्री हमने किसको बोला था, आप बताते जाएंगे किसको बोला था, हेरोडोटस। किसको? हेरोडोटस। इनको फादर ऑफ हमने हिस्ट्री बोला था, हिस्ट्री के जनक बोला था। फिर हमने बोला था हिस्ट्री को हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया था। कौन-कौन से पार्ट थे? सबसे पहले प्राग ऐतिहासिक यानी कि हमने जिसको प्री हिस्ट्री बोला था, फिर प्रोटो हिस्ट्री यानी कि आद ऐतिहासिक, और फिर हिस्टोरिक यानी कि जो हमारा हिस्टोरिक टाइम पीरियड चल रहा है ऐतिहासिक। और इसको हमने तीन पार्ट में डिवाइड करने के लिए आपसे बोला था, जो आजकल लोग करते हैं, प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक। और उसके बाद हम देखें तो ये समकालीन अभी हमारा चल रहा है। तो हमने बोला था जो प्री हिस्ट्री, प्रोटो हिस्ट्री और हिस्टोरिक है, इसके बारे में जाना था कि सबसे पहले हमने एक वैज्ञानिक थे, कौन थे? जॉन ब्रूस। जॉन ब्रूस, इन्होंने किसके आधार पर हिस्ट्री को तीन पार्ट में डिवाइड किया था? तो इन्होंने लिखित साक्ष्य के आधार पर किया था। जो प्री हिस्ट्री था हमारा यानी कि प्राग ऐतिहासिक था, इसमें लिखित साक्ष्य नहीं मिले थे। फिर हमने बोला था जो प्रोटो है यानी कि आध ऐतिहासिक है, इसमें लिखित साक्ष्य मिले तो हैं पर इसको पढ़ा नहीं गया है। और ऐतिहासिक जो है इसमें लिखित साक्ष्य मिले भी हैं और इनको पढ़ा भी गया है। तो इस टाइप से इन्होंने तीन पार्ट में हिस्ट्री को डिवाइड किया था। फिर हमने बोला था एक और वैज्ञानिक थे जो जॉन ब्रूस थे, ये एक भूगर्भ वैज्ञानिक थे। क्वेश्चन बनता है जॉन ब्रूस कौन है? भूगर्भ वैज्ञानिक हैं। और फिर हमने बोला था जो थॉम्सन है, इन्होंने हिस्ट्री को तीन पार्ट में किस हिसाब से बांटा था? ये तीन अलग-अलग पार्ट यानी कि जो प्री हिस्ट्री है इसके लास्ट में क्या मिला था? तांबा मिला था, कॉपर मिला था, इसलिए इन्होंने इसको कॉपर एज बोला यानी कि तांबा युग, ताम्र पाषाण युग जिसको हमने बोला था। और इसी काल में जो मनुष्य रहता था, मानव जाति रहती थी, वो किससे अपना शिकार करते थे? पत्थर से करते थे। तो इसीलिए इसको स्टोन एज भी बोला गया था और पाषाण काल इसीलिए हमने इसको देखा था। फिर हमने बोला जो प्रोटो हिस्ट्री है इसमें क्या मिल गया था? इसमें मिला था कांसा, जिसको हम ब्रॉन्ज बोलते हैं, तो ब्रॉन्ज युग या फिर कांस्य युग भी इसको बोला। और हिस्टोरिक है इसमें क्या मिल गया था? लोह।
लोह मिला था, इसीलिए इसको आयरन एज भी बोला गया था। अब फिर हमने आगे बढ़े थे, जो प्री हिस्ट्री है इसको हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया था। कौन-कौन से पार्ट थे? पूरा पाषाण काल पहला पार्ट था, जिसको कि हमने क्या बोला था, लोअर पैलोलिथिक पीरियड। और ये कब से कहाँ तक चला था? 25 लाख से कब तक, 12,000 बीसी तक ये चला था, यानी कि ईसा पूर्व तक ये चला था, 25 लाख से 12,000 बीस ईसा पूर्व। और यहाँ पर हमने बोला था कि जो मानव था, मानव जाति थी, वो कहाँ पर निवास कर रही थी? अफ्रीका में, अफ्रीका में निवास कर रही थी। अब जो निवास कर रही थी इस टाइम पर जो मनुष्य हुआ करता था, मानव जाति हुआ करती थी, वो क्या था? खाना बदोश, खाना बदोश। जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं इनको हम रिवाइज कर ले रहे हैं क्योंकि इनसे क्वेश्चन बनते हैं। अब खाना बदोश था यानी कि वो खाद का संग्राहक करते थे, खाद संग्रहण करते थे। जैसे कि इस टाइम पर अभी जो मनुष्य जाति है किसका, धन का संग्रह कर रहे हैं, तो उस टाइम पर खाने का संग्रह ये लोग करते थे। और हमने बोला था इस काल में जो इम्पोर्टेंट है आखेट यानी कि शिकार, शिकार ये लोग करते थे। और किस चीज़ से शिकार करते थे, तो पत्थर से करते थे, इसीलिए इसको स्टोन एज बोला गया था। पत्थर, बड़े-बड़े पत्थरों का यूज़ करते थे। क्या होता था, जो पहाड़ी वाला इलाका था यहाँ पे ये लोग पत्थर इकट्ठा करके खड़े हो जाते थे और जो ज़मीन थी वहाँ से एक लोग आवाज़ से, जो आपने देखा होगा जानवरों को भगाते हैं तो भगाते थे, तो यहाँ पर ऐसे आया तो यहाँ से ये पत्थर गिरा देते थे, तो पत्थर से वो जानवर मर जाते थे और उनको वो खा लेते थे। और इस टाइम पर जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, क्या था इम्पोर्टेंट, आग की खोज हुई है, आग की खोज हुई है। सबसे ज़्यादा बार क्वेश्चन पूछा गया है जो पूरा पाषाण काल से है, तो यहाँ पर आग की खोज हुई है। अब आखिर अफ्रीका में निवास कर रहा है तो यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है कि मानव जाति का पालना किसको कहा जाता है, यानी कि क्रेडल, पालना को बोलते हैं क्रेडल। तो मैनकाइंड्स क्रेडल किसको कहा जाता है, अफ्रीका को कहा जाता है मानव जाति का पालना। आगे भी हम देखेंगे जो सभ्य मानव आया था सिंधु घाटी में, तो उसको बोला जाता है सभ्य मानव जाति का पालना किसको कहा जाता है, तो वो क्वेश्चन बनता है एशिया को कहा जाता है सभ्य मानव जाति का पालना, और मानव जाति का पालना कहा जाता है अफ्रीका को। तो इतना कुछ आपको याद रखना है। उसके बाद हमने सेकंड बोला, जो सेकंड पार्ट इसको जो बांटा गया है, प्राग ऐतिहासिक को बांटा गया है, वो मध्य पाषाण काल में बांटा गया है। अब इसमें क्या हुआ था, सबसे इंपॉर्टेंट है अंत्योष्टि, अंत्योष्टि, अंत्योष्टि यानी कि जो 16 संस्कार हुए हैं उस टाइम पर ये स्टार्ट हुए थे। अंत्येष्टि यानी कि जब किसी मनुष्य की मृत्यु होती है तो उनको दफनाते हैं, तो उसी को बोला जाता है दफनाना जो है उसी को बोला जाता है अंत्योष्टि, दफनाना। तो अंत्योष्टि संस्कार यहाँ पर स्टार्ट हुआ था, यानी कि मानव को दफनाना स्टार्ट हुआ था। साथ ही में जो बड़े-बड़े पत्थरों का यूज़ करते थे ये शिकार करने के लिए, तो अब क्या करने लग गए हैं, छोटे पत्थरों का यूज़ करने लग गए हैं। छोटे पत्थर यानी कि इनको नुकीला करके ये छोटे पत्थरों का यूज़ करने लग गए हैं। इसी कारण से जो मध्य पाषाण युग है इसको हमने बोला था माइक्रोलिथिक टाइम पीरियड या फिर मेसोलिथिक, इसी के कारण बोला था क्योंकि ये पत्थर जो हैं छोटे पत्थरों का नुकीला करके यूज़ कर रहे थे, इसीलिए इसको माइक्रोलिथिक टाइम पीरियड बोला था। फिर हमने बोला था नवपाषाण काल या फिर इसको बोला था उत्तर पाषाण काल। इसमें क्या हुआ था, सबसे पहले खेती के साक्ष्य मिले थे। सबसे पहले खेती कौन-कौन से चीज़ों की की गई थी, गेहूं और जौ की खेती सबसे पहले की गई थी। अब गेहूं खेती होगी स्टार्ट, खेती होगी तो उसके लिए क्या होगा, मनुष्य जाति को आवास के लिए ज़रूरत होगी, कहीं घूम तो जा नहीं सकता है क्योंकि खेती होगी तो उसको रखाना भी पड़ेगा, उसकी देखभाल भी करना पड़ेगा। तो इसी चक्कर में इनको आवास बनाना पड़ गया। आवास बनाया, फिर उन्होंने पशुपालन, जो व्यवस्थित ढंग से पशुपालन स्टार्ट हुआ था वो हुआ था नवपाषाण काल में। मध्य पाषाण काल में भी पशुपालन स्टार्ट हुआ था, पर जो व्यवस्थित ढंग से पशुपालन स्टार्ट हुआ था वो हुआ था नवपाषाण काल से। साथ ही में पहिए की खोज इन्होंने की थी, पहिया, मिट्टी का पहिया बनाया था। और जो खेती होगी तो उसको रखने के लिए भी कुछ चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, तो इन्होंने क्या करा था, मृद भांड, मृद भांड यानी कि जो मिट्टी के बर्तन होते हैं और जिनको हमने नाम दिया था जो डिज़ाइनर बर्तन होते हैं उनको मनका बोला जाता है, और मृदभांड उसका स्टार्टिंग होता है यानी कि मिट्टी के बर्तन, इनकी इन्होंने खोज कर ली थी। और उसमें भी हमने बोला था जो गेहूं की खेती हुई थी वो लगभग 7000 ईसा पूर्व यानी कि आज से लगभग 9000 वर्ष पूर्व पहली गेहूं की खेती देखने को मिली थी, यानी कि 7000 ईसा पूर्व, आज से 9000, क्योंकि 2000 हम आगे बढ़ चुके हैं। अब आगे हमने ये भी डिस्कस किया था कि जो नवपाषाण काल था इन्हीं को हमने बोला था, इन्हीं के जो मानव हैं इनको होमो सेपियंस बोला गया था। क्या बोला गया था? होमो सेपियंस। जो आज का साइंटिफिक नाम है होमो सेपियंस मनुष्य का, वो यहीं से सामने आया था, यानी कि ये पढ़े लिखे होने लग गए थे, यानी कि चीज़ों को समझने लग गए थे, इन्हीं इसीलिए इनको होमो सेपियंस बोला गया था। तांबा मिल गया था तो ताम्रपाषाण नाम हो गया था। फिर हमने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात की थी यहाँ से। इंडिया का संग्रहालय कहाँ पर है? भोपाल में है, और इसका नाम क्या है? मानव संग्रहालय, जिसका नाम बदलकर रखा गया है इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय। साथ ही में हमने बात की थी ये किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है, तो ये आता है संस्कृति यानी कि कल्चरल मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। फिर वहीं पर हमने बोला था जो भारत के पुरातात्विक के जनक किनको कहा जाता है, तो भारत के पुरातात्विक के जनक कहा जाता है कनिंघम को, जिन्होंने जो जो sindhu घाटी सभ्यता हुई थी उसके लिए इन्होंने सर्वेक्षण किया था। खुदाई के आदेश किसने दिए थे वो भी हम बात करेंगे, और की किसने थी जो दयाराम शाहनी आके निकल कर आते हैं, तो सर्वेक्षण किया था कनिंघम ने। इनको कहा जाता है भारत के पुरातात्विक के जनक। अब वहीं वर्ल्ड के बारे में बात करें, ये तो इंडिया का हो गया, इंडिया का जो संग्रहालय है ये कहाँ पर है, भोपाल में। अब वर्ल्ड की बात करें तो वर्ल्ड का जो पुरातात्विक संग्रहालय है यानी कि आर्कियोलॉजिकल स्रोत है, ये कहाँ पर है, डेनमार्क। कहाँ पर है, डेनमार्क। इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन बनता है, डेनमार्क कहाँ पर है, यूरोप में। और यूरोप में एक जगह है, कौन सी है, कोपेनहेगन। कोपेनहेगन, यहाँ पर ये म्यूजियम है, तो ये भी आपको याद रखना है। ये वर्ल्ड के लिए है और इंडिया के लिए कहाँ पर है, भोपाल में है। साथ ही में बात की थी हमने भारत में तो बात कर ली है, वर्ल्ड में भी बात कर ली है। अब आगे चीज़ों के लिए हम बढ़ते हैं। अब कुछ और पॉइंटों की हमने बात की थी यहाँ से, थोड़ा सा हम इंडियन, इंडिया का मैप यदि देखें तो ये कुछ इस टाइप से मैप है, ये राजस्थान वाला एरिया और यहाँ से ऐसा ये समथिंग इस टाइप का इंडिया का मैप है। तो हमने बोला था जो अफ्रीका में रह रहे थे तो वहाँ पर कुछ मारधाड़ हुआ होगा, तो जो अफ्रीका से लोग कुछ यूरोप की साइड चले गए थे और कुछ लोग कहाँ आ गए थे, एशिया की साइड आ गए थे। तो जो एशिया में ये लोग आए हैं तो ये कौन सी प्लेस पर आए हैं, मेहरगढ़, मेहरगढ़, मेहरगढ़ यहाँ पर रहने लग गए थे। तो यहाँ पर सबसे पहली बार खेती हुई थी जो हमने बोली थी गेहूं की खेती हुई है। कहाँ पर हुई है, कौन सी प्लेस है, मेहरगढ़। ये इंपॉर्टेंट है, किस किस पहाड़ियों के बीच है, सुलेमान और किरथर पहाड़ियों के बीच है। फिर हमने बोला था यहाँ पर एक गर्त आवास मिला है, ये कौन सी जगह है, बुर्जहोम, बुर्जहोम। साथ में चित्रकला मिली है, कहाँ पर मिली है, गुफा चित्र मिले हैं या फिर शिला चित्र बोलें तो ये है भीमबेटका, भीमबेटका। साथ ही में भीमबेटका के बारे में बात किया था हमने, किस जिले में है, रायसेन जिला। कौन सी पहाड़ी है, विंध्याचल पहाड़ी। और कौन सी नदी घाटी है, तो नर्मदा नदी घाटी। साथ ही में चावल के साक्ष्य मिले हैं कोल्डिवा से। और एक प्लेस है यहाँ पर तमिलनाडु जो है, तमिलनाडु जो है यहाँ पर एक प्लेस है, कहाँ, मद्रास या फिर आज की डेट के हिसाब से बोले तो चेन्नई। और एक जगह थी पल्लव रन, पल्लव रन एक जगह है जहाँ पर की मानव कंकाल यानी कि खोपड़ी के साक्ष्य मिले हैं। मानव कंकाल जो है उसकी खोपड़ी के साक्ष्य यहाँ से मिले हैं। तो इतना कुछ यहाँ से स्टार्ट किया था। फिर जो मध्य पाषाण काल है उसके बारे में भी हमने जाना था कि सबसे पहला साक्ष्य आदमगढ़ जो एमपी में है वहाँ से मिला था। दमदमा यूपी में है जो पशुपालन के साक्ष्य मिले हैं।
एमपी में आदमगढ़ से। दमदमा में यूपी में है जो शव के साक्ष्य मिले हैं और एक महदहा हमने बोला था जो कि हड्डी के औजार वहाँ से मिले हैं। फिर कृषि के बारे में हमने डिटेल में डिस्कस किया था आपसे, जो जौ के साक्ष्य मिले थे कहाँ से मिले थे, ईरान से मिले थे। और गेहूं के साक्ष्य कहाँ से, एशिया से मिले थे, कहाँ से, मेहरगढ़ से मिले थे। व्यवस्थित ढंग से हुआ था यहाँ पर और 7000 ईसा पूर्व 7000 बीसी यहाँ पर गेहूँ के साक्ष्य मिले थे। साथ ही में इस टाइम पर जो नवपाषाण काल था उसी टाइम पर ये विशाल सब, यानी कि जो विशाल सब हैं यहाँ के साक्ष्य मिले थे, तो इसीलिए इसको मेगालिथ बोला था हमने, मेगालिथ। चावल के साक्ष्य कहाँ से मिले थे, कोल्डिवा से। व्यवस्थित ढंग से पशुपालन भी नवपाषाण काल में ही हुआ था, कुत्ते की, कुत्ते का पालन किया था। मृदभांड की बात हम कर चुके हैं। और जो नवीनतम खोज हुई है उसमें कृषि का साक्ष्य लगभग आठ हज़ार आठ हज़ार ईसा पूर्व में मिला है और वो जगह इम्पोर्टेंट है, कईयों बार बना है क्वेश्चन, लोहरा देव, यहाँ से भी चावल के साक्ष्य मिले हैं। ये भी जगह जो है कहाँ पर है, यूपी में स्थित है। इतना हम आपके साथ डिस्कस कर चुके थे और कुछ चीज़ें और डिस्कस की थी, वो इंपॉर्टेंट है, हमने डिस्कस किया था। अब आगे बढ़ते हैं हम आद्य ऐतिहासिक काल पर, उसमें हम sindhu घाटी सभ्यता के बारे में आपसे आज डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो sindhu घाटी सभ्यता है लगभग 300 सिटीज़ मिली हैं, 350 शहर मिले हैं और इसमें से भी मैक्सिमम जो शहर हैं लगभग 200 शहर कहाँ पर मिले हैं, गुजरात में है, मिले हैं गुजरात में। जो sindhu घाटी सभ्यता थी इनकी लिपि कौन सी थी, लिपि के बारे में बात करें तो इनकी जो लिपि थी वो भाव चित्रात्मक, यानी कि भाव चित्रात्मक ये लिपि थी, यानी कि जो पिक्टोग्राफिक बोला जाता है ना, पिक्टोग्राफिक चित्रात्मक, भाव चित्रात्मक, पिक्टोग्राफिक इनकी क्या थी, लिपि थी, पिक्टोग्राफिक। साथ ही में जो पहली बार मैसेज दिया था किसने दिया था, चार्ल्स ने दिया था। चार्ल्स ने ये मैसेज दिया था कि यहाँ पर कुछ आपको मिल सकता है तो आप इसके बारे में कुछ ना कुछ कीजिए। तो जो सभ्यता का पालना हमने बोला था किसको, एशिया को। सभ्यता का पालना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कईयों बार पूछा गया है। मानव जाति का पालना अफ्रीका है और वहीं सभ्यता का पालना किसको बोला जाता है, सभ्यता का पालना एशिया को बोला जाता है। एक तो ये इंपॉर्टेंट हो गया, एशिया को बोला जाता है क्या, सभ्यता को पालना। मानव जाति का पालना अफ्रीका, डिस्कशन कर चुके हैं। ठीक है, अब सबसे पहले मैसेज दिया था चार्ल्स ने, तो जो कनिम, कनिंघम है जिसके बारे में हमने बात की थी, जो मानव भारत के पुरातात्विक के जनक माने जाते हैं कनिंघम, तो कनिंघम ने सर्वेक्षण किया, उसके बाद जो मैसेज मिला था तो कनिंघम कनिंघम ने क्या किया? सर्वेक्षण किया। अब सर्वेक्षण किया तो जो जॉन मार्शल हैं, जॉन मार्शल हैं, इनको खुदाई के आदेश दिए। तो जॉन मार्शल हैं तो ये खुद तो खुदाई करेंगे नहीं, तो इन्होंने एक अपॉइंट किया है और उनका नाम क्या है? दयाराम सहनी। तो जो सबसे पहले हम पढ़ते हैं तो दयाराम सहनी, जिन्होंने सिंधु घाटी सभ्यता यानी कि हड़प्पा की खोज इन्होंने की थी। खुदाई में कैसे खुदाई हुई होगी उस टाइम पर, तो खुदाई ऐसे थी कि ये पूरा बड़ा एरिया है, तो इन्होंने खुदाई स्टार्ट की। तो जो इजीली खुद रहा था उसको इन्होंने स्टार्ट किया खोदना, और जो टफ चीज़ें मिल रही थी यानी कि जैसे कि पत्थर है वो तो खुदेगा नहीं, तो उसको वहाँ पर वो छोड़ दे रहे थे। तो जैसे जैसे खोदते खोदते जो भी इमेज बनती गई, जो भी चीज़ें मिलती गई, तो एक चीज़ देखी इन्होंने कि जो बसा है उसके चारों तरफ दीवार है, यानी कि कुछ ना कुछ चीज़ें हैं और इसके अंदर शहर बसे हुए थे। तो ऐसे इन्होंने खोज करते थे पहले जो होता था। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट नोट डाउन कर लें आप। Charles Messenger, Charles Masson, Charles Masson जो कि पहली इन्होंने जानकारी दी थी, मैसेज दिया था किसके बारे में? हड़प्पा के बारे में, जिसको कि सिंधु सभ्यता भी बोला जाता है। अब इन्होंने मैसेज दिया तो जो कनिंघम है इन्होंने सर्वेक्षण किया कनिंघम ने, और नामकरण किसने किया? नामकरण किया जॉन मार्शल ने। नामकरण किसने किया? जॉन मार्शल ने। और खुदाई जो की है दयाराम साहनी ने की है। तो अब इसके बारे में हम बात करें तो इसका जो एरिया है, हड़प्पा का जो एरिया है, ये लगभग तेरह लाख किलोमीटर स्क्वायर इसका एरिया है। किसका? हड़प्पा का। आकार पूछा जाता है, आकार क्या है? तो लगभग त्रिभुजाकार, ट्रायंगल आकार का ये बनता है। तो आप ये देखेंगे जो इंडिया का मैप के साथ आप इसको डिज़ाइन करें और यहाँ पे ये पाकिस्तान है, तो ये क्वेश्चन बनता है कि सबसे ऊपर का पॉइंट है जो सिंधु सभ्यता का, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे ऊपर जो शहर मिलता है उसका नाम पूछा जाता है। तो सबसे उत्तरी में जो है उसका नाम है मांडा। क्या नाम है उसका? मांडा। सबसे पश्चिमी बिंदु है जो पाकिस्तान में स्थित है उसका क्या है? तो इसका नाम है सुतका गेंडोर। क्या नाम है? सुतका गेंडोर, सबसे पश्चिमी बिंदु। सबसे जो दक्षिणी बिंदु है इसका नाम है दायमाबाद, दायमाबाद जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। और एक जो पूर्वी साइड में स्थित है जो यूपी में है, इसका नाम क्या है? आलमगीर, आलमगीर।
ये फैला हुआ है पूरा sindhu घाटी सभ्यता। अब इसके पॉइंट जो जोड़े जाएंगे तो ये पॉइंट इससे जुड़ेगा, ये इससे जुड़ेगा और ये इससे जुड़ेगा, और ये जो कुछ चीज़ें इस टाइप से हुई हैं तो इसका जो आकार जो बनता है लगभग त्रिभुजा आकार इसका बनता है, इसीलिए इसको बोला जाता है जो आकार है वो त्रिभुजा आकार है। अब इनसे एक और क्वेश्चन बनता है कि जो मांडा है, मांडा जो शहर मिला है वो किस नदी के किनारे बसा हुआ है, और दायमाबाद है वो किस नदी के किनारे है, सुतका गैंडोर है वो किसके नदी के किनारे है। तो इसके लिए भी एक ट्रिक बनती है जो सम इक्वल्स टू एड हम बोलते हैं, सम इक्वल्स टू एड, यानी कि जो सम एडिशन करते हैं उसको हिंदी में बोला जाता है सम। तो सा से बनेगा सुतका गैंडोर, सुतका गैंडोर, मा से बनेगा मांडा, ए से बनेगा क्या आलमगीर, और डी से बनेगा क्या दायमाबाद। तो सुतका गैंडोर, मांडा, आलमगीर और दायमाबाद, तो ये लगभग क्लॉकवाइज चलने वाला है, घड़ी की सुई की दिशा के आकार में ये चलेगा। तो यहाँ से स्टार्ट होगा, जो पश्चिमी बिंदु है यहाँ से स्टार्ट होगा, सुतका गैंडोर, मांडा, आलमगीर और दायमाबाद। अब ये किन किन नदी के किनारे बसा हुआ है, तो जो सुतका गैंडोर है ये बसा हुआ है दास्क नदी के किनारे, दास्क नदी के किनारे बसा हुआ है। ये भी क्वेश्चन बनता है कौन सा शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है, तो जो सुतका गैंडोर है ये दास्क नदी के किनारे बसा हुआ है। माँ से हो गया मांडा, और मांडा किस नदी के किनारे बसा है, चेनाब, चेनाब रिवर के किनारे, चेनाब नदी के किनारे बसा हुआ है। ए से हो गया आलमगीर, आलमगीर बसा हुआ है हिंडन नदी के किनारे, हिंडन नदी के किनारे आलमगीर। और डी से हो गया दायमाबाद, ये बसा हुआ है प्रवरा नदी। प्रवरा नदी जो है गोदावरी की सहायक नदी है, क्योंकि गोदावरी जो महाराष्ट्र की जो मेन नदी है गोदावरी है, और जो प्रवरा नदी है वो इसकी सहायक नदी है। यदि प्रवरा ऑप्शन में नहीं है तो फिर गोदावरी ऑप्शन में मिलता है। तो ये कुछ शहर हैं जो कि इसका आकार बनाते हैं और वो किस किस नदी के किनारे बसे हुए हैं वो हमने जाना है। अब आगे आप देखिए, एक आपको मैप देखने को मिलेगा। ये जो मैप है ये इंडिया का मैप यहाँ से ऐसा है गुजरात, क्योंकि गुजरात में ज़्यादातर साक्ष्य मिले हैं तो गुजरात को लेकर हम चलेंगे और साथ में पाकिस्तान वाले एरिया के जो कुछ शहर मिले हैं जो इम्पोर्टेंट हैं उनको हम डिस्कस आपके साथ करेंगे। तो ये जो नदी है ये सिंधु नदी है, ये सिंधु नदी है, सिंधु नदी है और उसकी ये सहायक नदियां हैं जो चेनाब है, ये रावी नदी है जो कि यहाँ पर हड़प्पा मिला है, सतलज नदी है, ये जो है मोहनजोदड़ो मिला है यहाँ पर पाकिस्तान में, चन्हुदड़ो ये इम्पोर्टेंट है। साथ में बात करेंगे सुतका गेंडोर, ये सबसे पश्चिमी बिंदु है। सबसे उत्तरी बिंदु हमने क्या बोला था, मांडा है जो कि जम्मू एंड कश्मीर में है। यहाँ पर धोलावीरा है, जो इंडिया में गुजरात में पड़ता है। साथ में लोथल है जो एक काफ़ी इम्पोर्टेंट है sindhu घाटी सभ्यता से, लोथल जो कि क्या है, बंदरगाह था उस टाइम पर। तो इनके बारे में भी हम सबके बारे में डिस्कस आपके साथ करने वाले हैं। एक मैप आप देख लीजिए, काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा आपसे। ये देखिए, ये इंडिया का ही मैप है, यहाँ से ये गुजरात, गुजरात में लोथल ये यहाँ पर बंदरगाह है। ये दैमाबाद महाराष्ट्र में, ये दैमाबाद है महाराष्ट्र में। ये गोदावरी नदी है, इसकी सहायक नदी जो प्रवरा यदि ऑप्शन में नहीं है तो गोदावरी के किनारे ये बसा हुआ है। साथ ही में ये सुतका गेंडोर, मोहनजोदड़ो, ये पाकिस्तान का एरिया है। ये मांडा सबसे उत्तरी पॉइंट ये मांडा है। फिर हम हड़प्पा के बारे में बात करेंगे जो रावी नदी के किनारे है। कालीबंगन, वर्णवाली या फिर बान बानमाली भी इसको बोला जाता है। सबसे पूर्वी पॉइंट क्या है, आलमगीर है। और इनको यदि जोड़ेंगे तो ये जो आकार बनता है इसका, तो ये बनता है त्रिभुजा आकार। तो इसमें ये sindhu घाटी सभ्यता पूरी फैली है और ये जो कुछ यहाँ से मुड़ता है तो इसको नेग्लेक्ट किया जाता है, इसको त्रिभुजा आकार बनाया जाता है। तो अब आइए हम स्टार्ट करते हैं कहाँ से, sindhu घाटी सभ्यता के सबसे इम्पोर्टेंट शहर से। तो थोड़ा सा मैप आप देख लीजिए, रफली मैप हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर। ये इंडिया का रफली मैप मैं कर देता हूँ। ये पाकिस्तान वाला एरिया है। तो यहाँ पर हमारा जो मेन रिवर है ये क्या है, सिंधु रिवर, सिंधु, जिसको कि इंडस रिवर भी बोला जाता है। इंडस, indus valley civilization इसलिए पड़ा है क्योंकि जो जितनी भी नदियों के किनारे ये लगभग बसा हुआ है ये सिंधु की सहायक नदियां हैं, इसलिए इसको indus valley civilization बोला जाता है। ये रावी नदी है जहाँ पर कि हड़प्पा मिला है, इसके बारे में हम बात करेंगे। यहाँ मोहनजोदड़ो मिला है, ये हड़प्पा है मोहनजोदड़ो। साथ ही में बात करें तो ये जो एरिया है चनहोदड़ो है, और ये जो लास्ट में एरिया है सुतका गेंडोर, सुतका गेंडोर। तो ये एरिया पाकिस्तान में इंपॉर्टेंट है, इंडिया के बारे में भी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप नोट डाउन कीजिए हड़प्पा के बारे में, हड़प्पा के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो इसका जो सबसे पहला है इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हम डिस्कस कर लेते हैं। कब स्टार्ट हुआ है इसका खुदाई? 1921 में हुआ है, 1921 में। किसके द्वारा खुदाई की गई है? दयाराम साहनी। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहला जो है उनका डेट भी पूछा जाता है, ईयर भी पूछा जाता है। उसके बाद ईयर नहीं पूछे जाते हैं। दयाराम साहनी इंपॉर्टेंट हैं, इनकी खुदाई की है किसने? दयाराम साहनी की। किस एरिया में पड़ता है? पाकिस्तान में पड़ता है। किस नदी के किनारे पड़ता है? तो रावी नदी, रवि नदी के किनारे पड़ता है। जिला कौन सा है? माउंट गोमरी, माउंट गोमरी जिला है पाकिस्तान में, जो कि हड़प्पा यहाँ पर मिला है। अब यहाँ पर हड़प्पा की जो खुदाई हुई है, क्या-क्या मिला है उसके बारे में पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम याद करने के लिए इसको करें तो यहाँ पर मिला है कुम्हार जो होते हैं, कुम्हार का चाक, कुम्हार का चाक जिससे मिट्टी के बर्तन बना बनाते हैं उसको चाक बोला जाता है। तो कुम्हार का चाक मिला है यहाँ पर। अब कुम्हार मिला है, कुम्हार का चाक मिला है, यानी कि जो श्रमिक होते हैं वो इस टाइम पीरियड पर होंगे, रहे होंगे, इसलिए तो ये चीज़ मिली है। तो कुम्हार का चाक मिला है तो उससे रिलेटेड जो श्रमिक होंगे, यानी कि श्रमिक होंगे तो वो कहीं रहते होंगे, तो श्रमिक आवास मिला है, यानी कि इनके रहने की जगह मिली है। श्रमिक रहते होंगे तो वो कुछ काम करते हैं। श्रमिक लोगों को आपने देखा होगा काफ़ी धूप में काम करते हैं, काफ़ी मेहनती ये लोग होते हैं। तो ये मेहनत कर रहे हैं, चाक मिला है कुम्हार का चाक, तो इनके लिए आवास मिला है। अब मेहनत करते हैं तो थकते भी होंगे, तो उसके लिए ये भोजन भी करते होंगे। तो ये क्या मिला है? अन्नागार, यानी कि जो खाने का चीज़ें होंगी उसके लिए अन्न भंडार है, इसको की बोला गया है अन्नागार, अन्न भंडार, ये मिला है। साथ ही में ये किसी चीज़ की पूजा करते होंगे तो एक मातृ देवी, मातृ देवी की मूर्ति भी मिली है, साथ में मातृ देवी की मूर्ति मिली है, पूजा करते होंगे। साथ में एक ओखली मिली है, यहाँ पर ओखली, ओखली मिली है, इम्पोर्टेंट है। ताबूत भी यहाँ पर मिले हैं, ताबूत मिले हैं। ताबूत को अब दफनाएंगे भी तो एक कब्रिस्तान मिला है जिसका नाम है आर एच थर्टी सेवन नाम का एक कब्रिस्तान मिला है। सबसे इम्पोर्टेंट और भी हम बात करें तो यहाँ पर हाथी की खोपड़ी मिली है। क्या मिली है? हाथी की खोपड़ी। हड़प्पा संस्कृति से हाथी की खोपड़ी मिली है। और आपने मोहनजोदड़ो एक मूवी देखी होगी, वहाँ पे ये हड़प्पा में जाते हैं और वहाँ पर एक जानवर मिलता है। कौन सा जानवर? एक सींग वाला, एक सींग वाला जानवर मिलता है जिसको बोला गया है एक श्रृंगीय जानवर। क्या बोला गया है? एक श्रृंगीय जानवर। तो आपको ऐसे करके इसको याद रखना है। हड़प्पा है 1921 में इसकी खुदाई हुई है। किसने की है? दयाराम साहनी ने किया है। ये जो हड़प्पा मिलता है किस एरिया में मिलता है? तो ये पाकिस्तान रीजन में मिलता है। साथ ही में बात करें तो किस नदी के किनारे मिलता है?
रावी नदी के किनारे मिलता है। ज़िला कौन सा है पाकिस्तान में? माउंट गोमरी ज़िला है। तो कहाँ कहाँ खुदाई जो हुई है तो क्या क्या चीज़ मिली है? कुमार का चाक मिला है। कुमार यानी कि श्रमिक हैं, श्रमिक हैं तो उनके रहने की जगह होगी तो श्रमिक आवास मिला है। वो कुछ खाते होंगे तो अन्नागार मिला है, अन्न भंडार मिला है। जो श्रमिक लोग हैं आपने देखा होगा पूजा भी वो लोग करते हैं तो एक मातृ देवी की मूर्ति भी मिली है। साथ में ओखली मिली है, ताबूत मिला है। जो ताबूत मिला है तो कहीं ना कहीं दफनाते होंगे तो एक कब्रिस्तान मिला है। कब्रिस्तान जिसका कि नाम क्या है कब्रिस्तान का? आर एस थर्टी सेवन नाम का कब्रिस्तान मिला है। साथ में आपको याद रखना है हाथी की खोपड़ी और एक सींग वाला जानवर मिला है जिसको कि एक श्रृंगीय जानवर, एक श्रृंगीय जानवर बोला जाता है। अब नेक्स्ट बारे में बात करें तो सेकंड हम बात करते हैं किसके बारे में? मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये मोहनजोदड़ो। अब इसके बारे में भी बात करें जो सेकंड है तो 1922, 1922 में इसकी खुदाई हुई थी। किसके द्वारा की गई थी खोज इसकी? राखल दास बनर्जी। कौन है? राखल दास बनर्जी। तो ये जो नदी किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो ये बसा हुआ है इंडस रब, इंडस नदी यानी कि सिंधु नदी के किनारे बसा हुआ है। कहाँ पर पड़ता है? पाकिस्तान में पड़ता है। और किस ज़िले में पड़ता है? तो ये है लरकाना ज़िला, लरकाना ज़िला, लरकाना डिस्ट्रिक्ट में ये पड़ता है मोहनजोदड़ो। अब सबसे पहले क्वेश्चन बनता है कि इसका मीनिंग क्या होता है मोहनजोदड़ो का। तो मोहनजोदड़ो का मीनिंग होता है मृतकों का टीला, मृतकों का टीला। अब यहाँ से हम बात करते हैं मृतकों का टीला और मृत शरीर मिलना एक अलग-अलग चीज़ है। देखिए कब्रिस्तान यदि मिलेंगे तो आपको एक व्यवस्थित ढंग से मिलेंगे कब्रिस्तान, उनका एक पैटर्न मिलेगा, पूरा शरीर मनुष्य का मिलेगा। एक किसी मनुष्य को यदि दफनाया जाता है मृत शरीर को तो वो पूरा उसका शरीर मिलेगा। पर जो मोहनजोदड़ो है एक टीला मिला है, यानी कि एक के ऊपर एक मिले हैं, तो इसीलिए इनके साक्ष्य से ये पता चलता है या तो यहाँ पर क्या हुआ होगा, ये अंत हुआ है इस सभ्यता का, तो या तो बाढ़ आई होगी या फिर कुछ नेचुरल चीज़ें हुई होंगी, इसीलिए इन चीज़ों का इस तरीके से, या फिर अटैक हुआ होगा किसी दूसरे राजा के द्वारा, तो यहाँ पर ऐसे करके ये मृतकों का टीला मिला है। मृतकों का टीला यानी कि ऐसा है एक डेड बॉडी है तो उसका कहीं हाथ नहीं मिल रहा है, कहीं पैर नहीं मिल रहा है, ऐसे करके ये एक टीला बना हुआ है। तो जो मोहनजोदड़ो है इसका मीनिंग है मृतकों का टीला, अस्त व्यस्त मिले हैं। अब इस टाइम पर जो सब हुआ करते थे उनको जलाना स्टार्ट कर दिया गया था, सबको जलाना स्टार्ट कर दिया गया था। हमने हड़प्पा में बात की थी और उसके पहले नव पाषाण काल, ताम्र पाषाण काल या फिर मध्य पाषाण काल, उसमें हमने बोला था कि जो सब मिले हैं तो जो दफनाए गए हैं इसलिए उसके सब मिले हैं। मानव की कंकाल की खोपड़ी कहाँ पर मिली है? पल्लव रन में मिली है। तो इस टाइप से ये लोग मिले थे, तो इसीलिए हमने उनके बारे में विशाल सब मिला था कब? नवपाषाण काल में। विशाल सब यानी कि एक ही जगह पर जो कब्रिस्तान टाइप के होते हैं ना, तो यहाँ पर मिल जाएं तो 40-50 डेड बॉडी मिल गई तो उसको विशाल सब बोला गया। पर ये क्या मिला है? टीला मिला है, इसीलिए इसको बोला जाता है मृतकों का टीला। इसके साक्ष्य पता चलता है सबको जलाना इन्होंने स्टार्ट किया गया था। अब जो मोहनजोदड़ो है, मूवी में हमने देखा है, पुरोहित, पुरोहित यहाँ पर थे, पुरोहित थे। पुरोहित होंगे तो उनके लिए रहने की जगह होगी, पुरोहित आवास होगा। जैसे हमने श्रमिक आवास देखा है, किसमें देखा है? हड़प्पा में। तो जो मोहनजोदड़ो है उसमें क्या मिला है? पुरोहित आवास मिला है। अब जो पुरोहित होंगे तो सबसे पहले वो क्या करते हैं? उठते से पहले नहाते हैं, तो एक स्नानागार मिला। अब ये स्नानागार ऐसा मिला है बड़ा और शहर के बीचों बीच मिला है, तो इससे पता चलता है कि ये पर्सनल नहीं था, ये सब लोगों शहर के बीचों बीच था, तो कोई भी लोग आता होगा, पुरोहित आते होंगे, यहाँ पर नहाते होंगे, स्नान करके चले जाते होंगे। तो स्नानागार मिला है, यानी कि बड़ा मिला है, बहुत बड़ा है स्नानागार। तो यहाँ पर पर्सनल नहीं था, शहर के बीचों बीच था, इसलिए इससे पता है पर्सनल नहीं था। अब जो पुरोहित हैं, आवास है, स्नान करेंगे, साथ ही में ये कुछ खाना भी खाएंगे, तो अन्नागार यहाँ पर भी मिला है, अन्नागार, अन्न भंडार। अब इससे क्वेश्चन बनता है, जो अन्नागार मिला है वो सबसे बड़ा कहाँ पर होगा, जो मोहनजोदड़ो है या फिर हड़प्पा में है? तो ये उच्च कोटि के लोग थे पुरोहित, तो इसलिए यहाँ पर सबसे बड़ा अन्नागार मिला है। आपको कंफ्यूज नहीं होना, अन्नागार दोनों जगह मिले हैं, पर बड़ा कहाँ पर मिला है? मोहनजोदड़ो में मिला है। अब वहाँ पर अन्न खाएंगे ये पुरोहित तो पानी भी पिएंगे, तो यहाँ पर कुआं मिले हैं, कुआं मिले हैं घर में, कहाँ पर मिला है? घर में कुएं मिले हैं पानी पीने के लिए। अब जो पुरोहित हैं तो क्या पहनेंगे? वस्त्र पहनेंगे। किसके? सूती वस्त्र पहने हैं। सूती वस्त्र किसके बने हैं? कपास से बनते हैं सूती वस्त्र। अब ये पूजा करने के लिए जाएंगे तो उसके लिए चौड़ी सड़कें भी मिली हैं। जो sindhu घाटी सभ्यता है उसमें जो रोड है वो 90 डिग्री पर बनी है, तो 90 डिग्री पर बनी है उसका पता कैसे चला होगा? तो ये क्या करे, ठुकाई, ठुक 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 किया, तो यहाँ पे क्या हुआ कि आवाज़ कुछ अलग आ रही है, पर इस एरिया में जो रोड के बाजू से आवाज़ मतलब कुछ ठोका होगा हथौड़ा टाइप का, तो वो खोखली जो आवाज़ आती है अलग, उस टाइप की आवाज़ आई। तो जो रोड बन रही थी उसके पैरेलल में ड्रेनेज सिस्टम भी था, यानी कि ड्रेनेज था और वो पैरेलल में चल रहा था। एक यहाँ पर जैसे ड्रेनेज हो गया, मेन ड्रेनेज हो गया, तो यहाँ से यहाँ पर भी जा रहा है, यहाँ पर भी जा रहा है, एक जगह पर जाके मिल गई। ऐसे ही रोड उनके पैरेलल में चलती थी और वो 90 डिग्री पर मुड़ी रहती थी। साथ ही में बात करें उसके बारे में भी आगे बात करेंगे। अब चौड़ी सड़कें हैं, क्यों? जो पुरोहित हैं उनके लिए आवास है, स्नानागार है, अन्न खाएंगे तो सबसे बड़ा अन्नागार मिला है, अन्न खा के पानी पियेंगे तो कुआं मिला है घर में। अब पूजा करने जाएंगे तो कपड़े पहन के जाएंगे तो सूती वस्त्र कपास के हैं। कहाँ से जाएंगे? सड़कों पर जाएंगे तो चौड़ी सड़कें मिली हैं। अब उसके बाद पूजा किसकी करी है इन्होंने? तो पशुपति, पशुपति शिव की इन्होंने पूजा की है, पशुपति शिव। अब कैसे पता चलता है कि वो शिवजी ही रहे होंगे, कोई और दूसरे भगवान नहीं रहे होंगे, देवता नहीं रहे होंगे? तो जो उनको एक प्रतिमा मिली है बैठी हुई, तो जो प्रतिमा है वो समाधि के रूप में बैठी हुई है और उनके चारों तरफ जैसे कि नंदी हो गए, ऐसे जो जानवर हैं वो मिले हैं, नंदी हो गए, श्रृंगी हो गए, ये सब जानवर मिले हैं। तो इससे पता लगाया गया कि ये पशुपति नाथ होंगे, पशुपति शिव होंगे। ठीक है, अब पूजा हो गई, पूजा के लिए सभा भी तो होगी, कहाँ पर बैठ के करेंगे? तो सभागार, सभागार भी यहाँ पर मिला है। अब जो शिवजी हैं इनको तो भांग पसंद है, भांग पी पीकर क्या होगा? नृत्य होगा। तो नर्तकी, नर्तकी की मूर्ति मिली है, नर्तकी की एक मूर्ति मिली है। किसकी बनी है? तो कांसा की बनी है, क्योंकि यहाँ पर ब्रॉन्ज युग आ चुका है। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है, कॉपर कहाँ पर हुआ है? ताम्रपाषाण युग में। कॉपर से कांसा यानी कि ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज आया है कहाँ पर? आध ऐतिहासिक टाइम पीरियड में, जो कि sindhu घाटी सभ्यता में चल रहा है। तो कॉपर तो पहले ही मिल चुका है, पर कॉपर का यूज़ उस टाइम पर इतना नहीं होता है जितना कि ब्रॉन्ज का हुआ था। तो कांसे की मूर्ति मिली, साथ ही में अब कॉपर का यूज़ नहीं हो रहा है, तांबे का यूज़ नहीं हो रहा है, तो तांबे का ढेर मिला है, यानी कि तांबा उनके लिए कुछ एक तरह से देखें तो एक तरह से खराब वस्तु हो गई, यानी कि जो अत्यधिक मात्रा में हो जाती है उसको क्या हम साइड में पटक देते हैं, तो तांबे का ढेर मिला है, तो उससे पता चलता है प्रयोग ज़्यादा नहीं होता होगा। तो आज हमने डिस्कस किए आपके साथ मोहनजोदड़ो और साथ साथ में हड़प्पा, उनसे हमने जो इम्पोर्टेंट चीज़ें मिली हैं हमें उनके बारे में आपसे डिस्कस किया है। साथ ही में हम आगे आपसे बात करेंगे चन्हुदड़ो, जो कि ये भी पाकिस्तान में मिलता है, सुतका गेंडोर जो कि सबसे पश्चिमी पार्ट है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। फिर जो मेन साइट कहाँ पर मिली है, इंडिया में मिली है, लगभग 200 तो गुजरात में ही मिली है, तो उनके बारे में भी हम आपसे डिस्कस करेंगे। जो मेन मेन है, जो कि आपने नाम सुने होंगे, लोथल, धौलावीरा, रोपड़, वनमाली, राखीगढ़ी, कालीबंगन, ये सब इनके बारे में भी हम आपको डिटेल में डिस्कस करेंगे और बताएंगे कि किन से क्या-क्या चीज़ें मिली हैं और कहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ये भी हमने डिस्कस करना है आगे चल के।
और आप इस मैप के ज़रिए ये भी देख सकते हैं कहाँ पर कौन सा प्लेस रहा होगा, तो इनसे आप इजीली कंपेयर कर सकते हैं चीज़ों को। तो देखिए ये सिंधु नदी है, हड़प्पा यहाँ पर रबी न, रावी नदी के किनारे मिला है। साथ ही में हमने बात किया है किसका, मोहनजोदड़ो के, जो कि सिंधु नदी के किनारे बसा हुआ है मोहनजोदड़ो। इसके पहले जो मैप देखा था आपके, जो मोहनजोदड़ो यहाँ पर मिला है और सिंधु नदी ये जा रही है, है ना, सिंधु नदी ये जा रही है, तो इसके नदी के किनारे मिला है मोहनजोदड़ो। साथ ही में यहाँ पर बालाकोट है आज के लिए, सुतका गंडोर यहाँ मिला है। तो इनके बारे में भी जो चंद्र उदड़ो है इनके बारे में भी हम आगे डिस्कस आपके साथ करने वाले हैं। तो इतना कुछ आपको याद रखना है। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, काफ़ी क्वेश्चन इनसे बनते हैं। तो ये आज यहाँ पर हम लेक्चर को रोकते हैं। Thank you. साथ ही में LifeExperienceEDUCATION चैनल के साथ जुड़ने के लिए आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कीजिए चैनल को। Thank you.